Daily Current News में अभी की खबर है, Carbon Capture Utilisation और Storage Policy Framework लॉन्च। हाल ही में Niti Aayog ने carbon capture utilisation and storage policy framework and its deployment mechanism in India शीर्षक से एक report जारी की। report 2070 तक भारत के शुद्ध शून्य लक्ष्य को पूरा करने के लिए उत्सर्जन में कमी की रणनीति के रूप में carbon capture utilisation and storage यानी CCUS के महत्व की पड़ताल करती है। यह report इसके अनुप्रयोग के लिए विभिन्न क्षेत्रों में आवश्यक व्यापक स्तर के नीतिगत हस्तक्षेपों की रूपरेखा भी पेश करती है। चलिए जानते हैं कि carbon capture utilisation and storage यानी CCUS क्या है। इस प्रक्रिया के तहत जीवाश्म ईंधन के उपयोग से निकली CO2 को वातावरण में छोड़े जाने से पहले उसे संग्रहित कर एक सुरक्षित जगह में भंडारण किया जाता है ताकि ग्लोबल वार्मिंग का खतरा कम हो सके। संग्रहित की गई कार्बन डाइऑक्साइड का उपयोग व्यावसायिक रूप से विपणन योग्य उत्पाद बनाने के लिए किया जा सकता है। इसे carbon capture storage and utilisation कहा जाता है। आमतौर पर इसका उपयोग तेल निष्कर्षण को बढ़ाने में किया जाता है, जहां कार्बन डाइऑक्साइड को तेल क्षेत्रों में उनकी निष्कर्षण दक्षता बढ़ाने के लिए इंजेक्ट किया जाता है। माना जा रहा है कि CCUS परियोजनाओं से भारत में रोजगार सृजन भी होगा। अनुमान है कि 2050 तक लगभग 750 मिलियन टन प्रतिवर्ष Carbon Capture चरणबद्ध तरीके से लगभग 8 से 10 मिलियन रोजगार के अवसर पैदा कर सकता है। भारत 2070 तक शुद्ध शून्य यानी net zero प्राप्त करने की दिशा में कदम उठा रहा है। ऐसे में CCUS की भूमिका महत्वपूर्ण हो जाती है। आपको बता दें, भारत ने राष्ट्रीय स्तर पर निर्धारित योगदान यानी एनडीसी के माध्यम से गैर जीवाश्म आधारित ऊर्जा स्रोतों से अपनी कुल स्थापित क्षमता का 50% प्राप्त करने, 2030 तक उत्सर्जन तीव्रता में 45% की कमी लाने और 2070 तक नेट शून्य प्राप्त करने की प्रतिबद्धता जताई है।